हेलो एवरीवन, आज हम कर रहे हैं Skinner's operant conditioning theory. जैसे कि हम बिहेवियरिज्म की दो थ्योरीज जो है वो पहले कर ही चुके हैं, ट्रायल एंड एरर थ्योरी और क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी। तो इनके अंदर जो बिहेवियरिज्म की थ्योरीज हैं इनमें हम समझ रहे हैं कि कैसे कंडीशनिंग के थ्रू हम बिहेवियर के अंदर चेंज ला सकते हैं, मॉडिफिकेशन ला सकते हैं। तो आज जो है हम ये थर्ड थ्योरी कर रहे हैं जो है Skinner's operant conditioning theory. तो इसमें हम समझेंगे भी कैसे डिफरेंट है बाकी अनदर थ्योरीज से, और ये थ्योरी जो बहुत इंपॉर्टेंट है जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उनके लिए भी और थ्योरी के लिए भी, तो इसलिए हम इसको डिटेल में करेंगे।
तो ये जो थ्योरी है वो प्रपाउंड की गई थी बी एफ स्किनर के द्वारा इन 1938 के अंदर, जो कि एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट हैं। उन्होंने अपनी ये थ्योरी जो है वो रैट्स और पिजन्स के ऊपर परफॉर्म करी थी और इस कंडीशनिंग को हम instrumental Conditioning भी कहते हैं।
instrumental Conditioning भी कहते हैं।
जो operant.
जो Operant Conditioning है स्किनर्स की, उसको हम instrumental Conditioning भी कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये प्रीवियस ईयर में हमारे पास पूछा गया है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर, तो ये आप याद रखेंगे। इसके अलावा इसका जो मेन पार्ट है हमारे पास पूरी थ्योरी जो है क्या कहती है वो दो लाइन में हम समझ सकते हैं। अभी हम इसको डिटेल में आगे एक्सपेरिमेंट के वे से समझेंगे। तो इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल वो कहते हैं कि जब हम किसी बच्चे को किसी चीज़ के लिए रिवॉर्ड देते हैं तो फ्यूचर में संभावनाएँ हैं कि वो वाला बिहेवियर ज़्यादा परफॉर्म किया जाएगा, क्योंकि उसको उस चीज़ के लिए वो परफॉर्म करने के लिए रिवॉर्ड मिल रहा है। और जो जिस चीज़ के लिए उसको पनिशमेंट मिलती है डेफिनेटली वो जो है कम परफॉर्म किया जाएगा फ्यूचर के अंदर। ठीक है, तो रिवॉर्ड और पनिशमेंट जो है वो हमारे बिहेवियर को इंक्रीज़ और डिक्रीज़ करते हैं। Okay,
Now you can mention कि ऑपरेंट जो कंडीशनिंग है वो क्लासिकल कंडीशनिंग से कैसे डिफरेंट है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इससे रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपको डिफरेंस पता होना चाहिए, तभी जो है हम दोनों को अच्छे से समझ सकते हैं। तो क्लासिकल कंडीशनिंग में हमने समझा था कि जो डॉग था उसको चाहे आप खाना उसके सामने नहीं भी है, बेल बजते ही उसके मुंह में सलाइवा आ रहा था। ठीक है, जैसे कि एक हॉट कोई चीज़ है, गर्म चीज़ है, उसको हम हाथ लगाते हैं तो एक रिफ्लेक्सिव एक्शन होता है, इमीडिएटली अपने आप ऑटोमेटिकली हमारे से होता है कि हम हाथ को पीछे कर लेते हैं। ऐसे ही सलाइवा जो है वो ऑटोमेटिकली आ रहा था, उसका उसके ऊपर कंट्रोल नहीं था। ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, इनवॉलेंट्री जो हमारे पास एक्सपीरियंसेस होते हैं वो इसके अंदर आ जाते हैं क्लासिकल कंडीशनिंग में। लेकिन जब हम Operant Conditioning की बात करते हैं तो इनके अंदर हमारे पास वॉलेंट्री जो बिहेवियर है वो आता है कि उसके पास चॉइस होती है कि उसको वो चीज़ करनी है या नहीं करनी है। जिस चीज़ के लिए उसको रिवॉर्ड मिल रहा है, रैट को खाना मिल रहा है, आगे जब हम एक्सपेरिमेंट में देखेंगे कि अगर उसको उस चीज़ के लिए रिवॉर्ड मिल रहा है तो वो उस चीज़ को बार बार करता है, नहीं मिल रहा है तो वो नहीं करता है, तो उसकी चॉइस हो जाती है। यहाँ पे उसका पूरा कंट्रोल है, इसमें इसका कंट्रोल नहीं था। यहाँ पे जो है वो चूज़ कर सकता है कि कौन से बिहेवियर को उसको शार्प करना है, स्ट्रॉन्ग करना है। Now we have Skinner's experiment जो कि इम्पोर्टेंट है बहुत। इसमें क्या है हमारे पास, सबसे पहले जो स्किनर है वो बहुत इन्फ्लुएंस्ड हुए थे थॉर्नडाइक के एक्सपेरिमेंट से और उनके लॉ ऑफ इफेक्ट से। ठीक है, उनका लॉ ऑफ इफेक्ट जो थॉर्नडाइक का लॉ ऑफ इफेक्ट था और स्किनर का जो एक्सपेरिमेंट है वो बिल्कुल जो है सेम बात करता है, सिमिलर है, क्योंकि वो उन्हीं के उस लॉ को उठाकर उन्होंने परफॉर्मेंस को आगे बढ़ाया था। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे।
और उन्होंने क्या किया, जैसे कि हमारे पास थॉर्नडाइक ने भी एक बॉक्स लिया था जिसमें कैट थी, ठीक है, कैट जो है बहुत सारे एफर्ट्स करती है बाहर का जो खाना है उसको लेने के लिए। सेम उन्होंने वैसा ही एक बॉक्स बनाया रैट के लिए, अपने जो भी परफॉर्मेंस करनी थी अब एक्सपेरिमेंट की उसको परफॉर्म करने के लिए। तो वो जो थॉर्नडाइक का पजल बॉक्स था उसको अब क्या कह दिया गया, स्किनर का बॉक्स कह दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे स्किनर बॉक्स है। तो इस बॉक्स में आप देखेंगे कि लाउड स्पीकर रखा गया है जिससे उसकी फ्रिक्वेंसी, उस कितना वो जंप कर रहा है, क्या वो कर रहा है, उसकी नॉइज़ को नोट करने के लिए लगाया गया। इसमें दो लाइट्स हैं, उसका क्या पर्पस है वो हम आगे देखेंगे। एक लीवर जो है वो बनाया गया ताकि जिसे प्रेस करके वो खाना जो है वो रिसीव कर सके। और इलेक्ट्रिक ग्रिड्स आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है करंट पास करने के लिए थी, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले एक रैट को इसमें रखा गया जो कि भूखा था बहुत ज़्यादा, तो उसने खाना फाइंड करने के लिए क्या किया, उछल कूद करना शुरू कर दिया डिस्कवर करने के लिए, और फाइनली उसने इस लीवर को प्रेस किया। लीवर को प्रेस करते ही उसको क्या मिला, खाना मिला, ठीक है। और जैसे लीवर को प्रेस किया और खाना मिला, उस टाइम वहाँ पे क्या, कौन सी लाइट ऑन थी, ग्रीन लाइट ऑन थी, ठीक है। फिर उसने मल्टीपल टाइम्स इसको परफॉर्म किया, बार बार लीवर को प्रेस किया, उसको खाना मिल जाता था। फिर क्या हुआ थोड़ी देर बाद कि उस बॉक्स के अंदर रेड लाइट हो गई। अब फिर से जब उसको भूख लगी और उसने लीवर को प्रेस किया तो उसको करंट फील हुआ, ठीक है। खाना नहीं मिला लेकिन इन इलेक्ट्रिक जो ग्रिड है हमारे पास उसमें से उसको करंट फील हुआ, ठीक है। पहले तो उसको समझ में नहीं आया, लेकिन मल्टीपल टाइम्स जब ये परफॉर्म हुआ तो फिर धीरे धीरे उसने डिस्क्रिमिनेशन करना शुरू कर दिया कि अगर बॉक्स के अंदर ग्रीन लाइट जल रही है और फिर वो लीवर प्रेस करता है तो उसको खाना मिल रहा है, लेकिन अगर वो रेड लाइट जल रही है बॉक्स के अंदर फिर वो लीवर प्रेस कर रहा है तो उसको करंट मिल रहा है, ठीक है, करंट की जो है वो एक्सपीरियंस कर रहा है। तो इसलिए इस तरह से वो थोड़े टाइम के बाद मल्टीपल क्या कहते हैं जब परफॉर्मेंस होती है उसके बाद उस चीज़ को डिस्क्रिमिनेट वो कर लेता है। तो ये जो सारा एक्सपेरिमेंट है वो पैवलोव से बिल्कुल अलग है, क्योंकि उसमें क्या था कि डॉग जो है वो बेल और फूड के अंदर डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर पाया। जैसे ही बेल बजती थी उसको सलाइवा आ जाता था फूड मिलने से पहले, लेकिन यहाँ पे जो है अब इसके पास चॉइस है क्योंकि उसने डिस्क्रिमिनेशन कर लिया है कि रेड लाइट पे उसको ये लीवर प्रेस नहीं करना है, ग्रीन लाइट पे उसको ये लीवर प्रेस करना है। तो अब यहाँ पे आप दोनों के अंदर जो है डिफरेंस भी बता सकते हैं, Operant Conditioning और क्लासिकल कंडीशनिंग के अंदर एक दो लाइन के अंदर, कि जैसे क्लासिकल कंडीशनिंग में हमने जो बिहेवियर को चेंज किया था वो एसोसिएट करके किया था, दो स्टिमुलस को आपस में एसोसिएट किया था, लेकिन यहाँ पे हम रिवॉर्ड और पनिशमेंट के थ्रू उस न्यू जो डिज़ायर्ड बिहेवियर है उसको चेंज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास दो कंक्लूजन आते हैं, एक पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट हुआ इसके अंदर कि अगर हमने फ्रिक्वेंसी बढ़ानी है किसी बिहेवियर को इंक्रीज़ करने की, जैसे कि एग्जांपल है हमारे पास कि बच्चे को कहा गया कि होमवर्क करो तो आपको आइसक्रीम मिलेगी, तो बच्चा जो है फटाफट से अपना होमवर्क करते हैं उस आइसक्रीम को खाने के लिए। तो ये क्या है, एक पॉजिटिव री है। और रैट को हमने देखा कि उसको जब प्रेस करता था तो खाना मिलता था। फिर जो है नेगेटिव रीइंफोर्समेंट है, किसी चीज़ को हटाने के लिए हमने क्या किया उस बिहेवियर को कि उसमें जैसे करंट पास आउट किया, ऐसे ही हम बच्चे को कह सकते हैं कि आपको इस चीज़ के लिए पनिशमेंट मिलेगी या डांट पड़ेगी या फिर मार पड़ेगी तो आप इस काम को नहीं करेंगे, तो वो चीज़ जो फ्रिक्वेंसी जो है वो धीरे धीरे क्या होने लगती है, डिक्रीज़ होने लगती है उस बिहेवियर को रिमूव करने के लिए। इंक्रीज़ इसलिए लिखा गया, रिमूव करने के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, तो वो जो है बढ़ने लगती है हमारे पास। Now we have some principles of operant conditioning या फिर इसको ऑपरेशंस भी कह सकते हैं। जैसे हमने सेम क्लासिकल कंडीशनिंग में करा था, सेम वही स्टेप्स हैं यहाँ पे। सबसे पहले इसमें हो गया कि शेपिंग, बिहेवियर को चेंज करने के लिए हम जो है कर रहे हैं सब कुछ, या फिर हम री इन्फोर्समेंट कर रहे हैं या पनिशमेंट दे रहे हैं, सब कुछ क्या है शेप करने के लिए है। फिर है हमारे पास एक्सटिंक्शन, इसमें क्या था, विलुप्त हो जाती है कोई भी चीज़ अगर हम उसको स्टॉप कर देंगे। अगर ग्रीन लाइट चलाने पर भी हमने रैट को खाना नहीं दिया तो जैसे वो रेड लाइट चलाने पर वो स्टॉप कर दिया था उसने लीवर को प्रेस करना, तो ऐसे ही वो ग्रीन लाइट चलने पर भी अगर उसको खाना नहीं मिल रहा तो उसको लीवर को प्रेस करना बंद कर देगा। जैसे कि अगर मान लो कि मदर कह देती है कि तुम्हें रिवॉर्ड मिलेगा, आइसक्रीम मिलेगी अगर तुम होमवर्क कर लेते हो, लेकिन मदर फिर भी उसको नहीं दे, ठीक है, आइसक्रीम नहीं दे, तो थोड़े दिन बाद क्या बच्चा होमवर्क जो है वो करना बंद कर देगा या फिर स्लो स्लो हो जाएगा होमवर्क करने में, कि उसको पता है कि रिवॉर्ड तो मिलने वाला नहीं है। तो इस तरह से वो चीज़ विलुप्त हो सकती है। फिर है स्पॉन्टेनियस रिकवरी, कि बाई चांस मान लो कि मम्मी ने बहुत दिनों तक तो रिवॉर्ड नहीं दिया, लेकिन एक दिन जो है रिवॉर्ड दे दिया, तो वापस से जो है स्पॉन्टेनियस रिकवरी हो सकती है। ऐसी रैट के साथ भी हो सकता है परफॉर्मेंस के अंदर कि अगर ग्रीन लाइट चलने पर खाना नहीं मिल रहा था बहुत दिन तक और अचानक से उसको मिलता है तो वो उसकी स्पॉन्टेनियस रिकवरी हो सकती है। फिर दोबारा से वो चीज़ को अगेन से वैसा ही परफॉर्म करने की कोशिश करेगा। फिर नेक्स्ट है हमारे पास रीइंफोर्समेंट, इसको हम अच्छे से पहले समझ चुके हैं, लेकिन इसके बाद हमारे पास दो चीज़ें और भी आ जाती है। जैसे कि हमारे पास पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट है, ऐसे पॉजिटिव पनिशमेंट भी होती है, ठीक है। कई बार हम बच्चे को उसके अच्छे के लिए डांटते हैं, कुछ अच्छा बिहेवियर चेंज करने के लिए, तो दोनों में हमारे पास क्या होगा, बिहेवियर क्या होगा, इंक्रीज होगा। आप बच्चे को पॉजिटिव पनिशमेंट भी दे रहे हो तो भी बच्चा जो है उस बिहेवियर को क्या करेगा, चेंज करेगा। नेगेटिव जो हमारे पास रीइंफोर्समेंट और नेगेटिव जो पनिशमेंट है वो कहीं ना कहीं हमारे बिहेवियर को रिमूव।
जनरलाइजेशन और डिस्क्रिमिनेशन, जैसे कि हमने क्लासिकल कंडीशनिंग में समझा था कि डॉग जो है पहले किसी भी बेल पर उसको सलाइवा आ जाता था, तो वो क्या होता है, जनरलाइजेशन हो गया था कि, कि कोई भी बेल बज रही है। ऐसी जनरलाइजेशन यहाँ पे क्या है कि कोई भी लाइट चल रही है, रेड जो है वो लीवर को प्रेस कर रहा है, ठीक है, तो उसको डिस्क्रिमिनेशन करना नहीं आ रहा है। यहाँ पे कोई भी स्टिमुलस है उसमें वो सेम ही रिस्पॉन्ड कर रहा है। ऐसी ही हमारे पास डिस्क्रिमिनेशन में क्या है कि फिर हम थोड़ी टाइम के बाद वो डिस्क्रिमिनेट करने लगता है। जैसे रैट ने समझने लग गया कि अगर ग्रीन लाइट जल रही है तभी लीवर प्रेस करने पे खाना मिलेगा, अगर रेड लाइट जलती है तो नहीं मिलेगा। तो फिर उसने रेड लाइट पे जब जलती थी तो उस करंट को अवॉइड करने के लिए उसने बंद कर दिया लीवर को प्रेस करना था, तो वो डिस्क्रिमिनेट यहाँ पे कर पाया, ठीक है। तो ये जो है धीरे धीरे जो डिफरेंस उसको समझ में आने लगता है। नेक्स्ट हमारे पास एजुकेशन इम्प्लीकेशन है, वो हम बाद में करते हैं। सबसे पहले हम इसके थोड़े से क्रिटिसिज्म देख लेते हैं।
तो सब फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास इसमें क्रिटिसिज्म है कि इसमें जेनेटिक फैक्टर को अवॉइड किया गया। मीन्स कि हो सकता है कि आप पनिशमेंट दे रहे हो या फिर रिवॉर्ड दे रहे हो, लेकिन बच्चे को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा, ठीक है, उसके जेनेटिक फैक्टर के कारण उसमें मतलब हर कोई पर्सन इंडिविजुअल होता है, उसको हम यहाँ पे काउंट नहीं कर रहे हैं। फिर नेक्स्ट है हमारे पास कि कहीं ना कहीं जो भी हम बच्चे को रिवॉर्ड दे रहे हैं, रिवॉर्ड देकर हम उससे वो चीज़ करा रहे हैं, लेकिन वो जो पढ़ रहा है उसको समझ में ही नहीं आ रहा कि वो क्यों पढ़ रहा है। उस वो हमने उसको एक लालच दे दिया कि तुमको आइसक्रीम मिलेगी, उस चक्कर में वो पढ़ रहा है, लेकिन जो पढ़ रहा है उसमें उसकी कोई डेप्थ नहीं जा सकती इसमें, उसने पढ़ाई की क्योंकि उसको आइसक्रीम या रिवॉर्ड मिल रहा है, ठीक है। फिर है इसमें हमारे पास की थ्योरी है, कहीं ना कहीं एम्फेसाइज करती है।
मैकेनाइजेशन मीन्स कि मशीनरी सा बना दिया उस चीज़ को कि अगर आपको ये काम करोगे तो रिवॉर्ड मिलेगा तो वो काम करता है, अदरवाइज़ वो उसको रिवॉर्ड नहीं मिल रहा तो वो काम करना छोड़ देता है। तो एक तरह से क्या है, यहाँ पे एक मशीनरी हो गई। फिर है हमारे पास कि इसमें डेप्थ में नहीं जाता बच्चा, उस चीज़ को डेप्थ में नहीं समझता कॉन्सेप्ट को, रिवॉर्ड के लिए वो काम करता है। फिर जो है इसमें जो है इंट्रिंसिक कैपेबिलिटीज़ है उसको अवॉइड रखा गया, अवॉइड किया गया इस थ्योरी के अंदर कि बच्चे कई बार जो होते हैं अंदर से उस चीज़ को पढ़ना चाहते हैं या करना चाहते हैं अपना होमवर्क, ये भी तो हो सकता है ना, ज़रूरी नहीं है कि रिवॉर्ड लेने के लिए वो काम करेगा, उसकी लेके अंदर से कैपेबिलिटी है पढ़ने की या उसकी इच्छा है, आपने उस चीज़ को कंसीडर ही नहीं किया। Now we have education implication of operant conditioning. तो इसमें सबसे पहले हमारे पास कि स्टूडेंट जो है वो क्या उनको मोटिवेट कर सकते हैं स्टडी के लिए बाय दिस कंडीशनिंग, और उनके बिहेवियर को इम्प्रूव किया जा सकता है। कोई भी बिहेवियर अगर हमें रिड्यूस करना है तो वो रिड्यूस किया जा सकता है, उसकी पर्सनालिटी को डेवलप किया जा सकता है। इसके अलावा उसके जो लार्ज स्टेप है, मान लो कि कोई चैप्टर बड़ा है या फिर कोई काम बड़ा है तो उसको स्मॉल स्टेप्स में हम कन्वर्ट कर सकते हैं, अलग-अलग उसको छोटे-छोटे उसके लिए रिवॉर्ड दिए जा सकते हैं। फिर जो है हमारे पास उसके अंदर, इसमें जो है टीचिंग के लिए भी क्या है कहीं ना कहीं डेवलपमेंट होती है और जो प्रोग्राम लर्निंग है वो कहीं ना कहीं इस कंडीशनिंग के द्वारा इम्प्रूव की जा सकती है। फिर है हमारे पास पॉजिटिव रिइंफोर्समेंट, जो अगर राइट टाइम पे दिया जाए तो कोई भी डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट को हम ईजिली से उसको ले सकते हैं, बच्चे को लर्न करा सकते हैं। फिर है हमारे पास इसके अंदर कि कोई भी बच्चे की वोकेबलरी इंप्रूव करवानी है या मैथ का कोई कैलकुलेशन है, साइंस का कोई कॉन्सेप्ट है, वो सब जो है इस कंडीशनिंग से आप बच्चे को लर्न करवा सकते हो। इसी के साथ हमारे ये टॉपिक जो है वो कंप्लीट होता है। Stay connected, stay blessed, stay happy.